इस संदेश को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहूंगी हमारे प्रातु प्रधानमंत्री मोधी जी ने मेरे पती को जेल में डाल दिया क्या प्रधानमंत्री जी ने सही किया क्या आप सब मांते हैं कि केजिवाल जी एक सचे देश भग और इमांदार इंसान है एक सचे देश भग और इमांदार इंसान ये बीजय पी वाले ये कहा रहे है कि केजिवालouter जेल में है इन्हें इस्तीफा देना चाहिए क्या केजरिवाल जी को इस्तीफा देना चाहिए क्या उन्हें इस्तीफा देना चाहिए केजरिवाल जी को इन्होंने गिरिफ्तार कर लिया आपके केजरिवाल शेर है शेर ये जादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे करोर और लोगे के दिल में पस्ते हैं केजरिवाल जिस बहादरी और सहाथ से वो देश के लिए लड़ रहे हैं कभी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक फ्रीडम फाइटर थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन्ग में भी केजरिवाल जी को शायद भारत मा के संघर्श के लिए भेजा है अब मैं आपको केजरिवाल जी का संदेश पढ़कर सुनाऊंगी मेरे प्यारे भारत वासियों जेल से आप सब अपने इस बेटे अपने भाई का प्रनाम स्विकार कीजिए मैं आज आपसे वोट नहीं मांग रहा आने वाले चुमनाव में मैं आपसे किसी को हराने या जिदाने की बात भी नहीं कर रहा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को एक बड़ा भारत बनाने के लिए सिहोग मांगता हूं 140 करोड भारत वासियों को एक नया भारत बनाने के लिए अमंतरित करता हूं भारत एक महांदेश है हमारी संस्कृति कई हजार वर्ष पुरानी है भगवान का दियत सब कुछ है भारत में फिर भी हम पिछडे क्यों है हमारे लोग अनपड क्यों है गरीब क्यों है मैं यहां जेल में हूं यहां काफी समय सोचने के लिए मिलता है रात को तूट तूटके नींद आती है भारत मा के लिए सोचता हूं भारत मा बहुत दुखी है भारत मा दर्द में है दर्द से करा रही है जब महगाई की वज़े से लोगों को दो लोग की रोटी नहीं नसीब नहीं होती तो भारत मा को बहुत दुख होता है जब भारत मा के बच्चों को अच्छी सिख्षा नहीं मिलती 75 साल बाद ही सही इलाज के बिना लोग मर जाते हैं तो भारत मा बेबस और लचार महसूस करती हैं जब देश के कई हिस्सों में लंबे लंबे पावर कट होते हैं सडके तूटी हैं पिचतर साल बाद भी हालत खराब हैं तो मा को बहुत बीड़ा होती है उस पर जब कुछ नेता सुभा शाम लक्षेधार भाशन देते हैं शानों शौकत की जिन्दगी जीते हैं अपने दोस्तों के साथ मिलकर देश लुटने में लगे हैं तो भारत मा को बहुत गुस्सा आता है ऐसे लोगों से भारत मा को सक्त नकुणत है आईए मिलकर एक नया भारत बनाते हैं 140 करोन लोगों के सपने का भारत एक ऐसा भारत जहां हर इंसान को भर पेट खाना मिलेगा हर हाथ को काम मिलेगा कोई बेरोजगार नहीं होगा कोई गरीब नहीं होगा कोई अंपर नहीं होगा हर बच्चे को अच्छी सिक्षा मिलेगी चाहे वो अमीर का बच्चा हो या गरीब का हर भी मिमार को अच्छा इलाज मिलेगा चाहे वो अमीर हो या गरीब देश के कोने कोने में 24 घंटे विजली होगी देश के हर गाउं में शांदार सडके होगी एक ऐसा भारत होगा जो पूरे विश्च में सिक्षा का केंदर होगा जहां दुनिया भर के युवब बढ़ने के लिए आएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जो साइंस और टेकनोलोजी में वर्ड लीडर होगा भारत के अध्यात्म को दुनिया के कोने कोने तक पहचाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई उच नीच नहीं होगी नफरत नहीं होगी, मार पीट नहीं होगी, गाली गलोच नहीं होगी, जहां सब को नयाय मिलेगा प्रेप और भाईचारा होगा। तो हम सब मिलकर ऐसे महान राश्र का निर्मान करेंगे। केवल नाम में इंडिया गडवन्दन नहीं है, दिल में इंडिया है, दिल में। पूरे देश में 24 घंटे बिजली का इंतजाम करेंगे, कहीं कोई पावर कट नहीं होगा, मंजूर है, दूसरा, पूरे देश के गरीबों की बिजली फ्री करेंगे, मंजूर है, तीसरी, हर गाउं और हर महले में शांदार सरकारी स्कूल बनाएंगे, अब गरीबों और अमीरों के बच्चों को अच्छी और एक समान सिक्षा मिलेगी, होना चाहिए, चोथा, हर गाउं और महले में महला क्लीनिक बनाएंगे, हर चिले में शांदार मल्टी स्पेशलिटी सरकारी अस्पताल बनाएंगे, देश के हर वैक्ति के लिए शांदार और फ्री इलाज की विवस्था करेंगे, मंजूर है, पाच्वी, किसानों को स्वामी नाथन आयोग के मताबिक सही फसलों पर MSP निधारिद करके उनको फसलों के पूरे दाम दिलवाएंगे, मंजूर है, छेटी, दिली के लोगों ने 75 साल से अन्याएं सहा है, देश के अन्य राज्यों की तरह अपेक्षा उनके अधिकार बहुत कम है, उनकी चुनी हुई सरकार बंगू है, यह अन्याएं हम समाप्त करेंगे, दिली वाचियों को उनका हग दिलाएंगे, दिली को पून राज्य का दज्जा दिलवाएंगे, मंजूर है, मैं आज ये एलान करने के लिए अपने सभी इंडिया कटबंदन के साथियों से माफी मांगता हूँ, क्योंकि ये एलान करने के पहले, मैंने उनसे उनकी अनुमती या सहमती नहीं ली, जेल में हूँ, इसलिए सहमती लेना संभाव नहीं था, उमीद करता हूँ, कि किसी को इस पर आपती नहीं होगी, ये सभी छे कारंटी हम पाथ साल में पूरी करेंगे, इसका पैसा कहां से आएगा, इसकी पूरी प्लानिंग कर ली है, मैं यहाँ जेल में स्वस्थ हूँ, पूरी उर्जा से भरा हूँ, इस गिरफतारी ने मेरे होंसलों को और मजबूत किया है, आपकी दुआए और आशिरवाद मुझे लगातार मिल रहे हैं, उपर वाला मेरे साथ है, जल भार आकर आपसे मिलता हूँ, आपका अरविन, सभी लोगों को, सभी लोगों का आशिरवाद,